So hi everyone and welcome to JK study for civil services. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है CURRENT AFFAIRS पे। फैब 2020 के CURRENT AFFAIRS जो हैं वो मैं पढ़ाऊँगी आप लोगों को। तो इससे पहले जो मेरे प्रीवियस लेक्चर थे वो थे जनवरी पे और फैब का, का मैंने हाफ पढ़ाया था। तो फैब का जो हाफ बचा है वो मैं इस लेक्चर में कवर करूँगी। सो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। ओके, स्टार्ट करते हैं हम अपना लेक्चर। तो सबसे पहले है first first non English film to win Oscar 2020 award best picture category में वो मिली किसको? पैरासाइट को, डायरेक्टेड बाय बॉन्ग जून हो। तो पहली ऐसी नॉन इंग्लिश फिल्म जिसको ऑस्कर मिला 2020 में फॉर बेस्ट पिक्चर, इनकी अपनी अपनी कैटेगरी होती है, तो वो कौन सी मूवी है? पैरासाइट। तो बेसिकली ये कोरियन मूवी है, तो इसके जो डायरेक्टर है उनका नाम क्या है? Bong Joon Ho. Okay, next आते हैं हम, आयुर्वेदा रतन अवार्ड किसको मिला है? प्रताप चौहान को। तो आप इसको कैसे याद रखोगे? देखो ये जो आयुर्वेदा रतन, इसमें जो प्रोमिनेंट जो अल्फ़ाबेट आ रहा है वो आ रहा है र, आयुर्वेदा रतन र, तो प्रताप र इसका आ रहा है, इसका र र, तो आप इसके साथ इसको ऐसे रिलेट कर सकते हो, ठीक है। तो जब आपको ऑब्जेक्टिव वहाँ पे आएगा तो आपको ये चीज़ याद पड़ जाएगी, ठीक है। प्रताप र रतन आयुर्वेदा, ठीक है। या फिर आप अपनी भी कोई ट्रिक लगा सकते हो, क्योंकि ट्रिक लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसके बगैर चीज़ें याद नहीं रहती। क्योंकि अभी आपको लगेगा कि हम मुझे ये याद रहेगा, लेकिन फिर जब और दस चीज़ नाम आप पढ़ोगे तो ये बिल्कुल कंफ्यूजिंग जैसा हो जाता है, तो वहाँ पे आप याद नहीं रख पाओगे। तो इनको याद नहीं रखना तो बेसिकली इनके इनके साथ साथ कोई ट्रिक लगानी होती है ताकि चीज़ें जो याद रहेंगी एग्जाम के टाइम, ठीक है। फिर आता है next, international Gandhi award for leprosy in the individual category, ठीक है। लेप्रेजी में जिसने काम किया है मतलब उसको मिला है इंटरनेशनल गांधी अवार्ड, वो मिला है डॉक्टर धर्म शक्तू को। तो इसमें आपको क्या ट्रिक लगानी है, देखो ये नाम है, इसका नाम है धर्म शक्तू। धर्म मीन्स रिलीजन, तो इसका मतलब ये काफ़ी रिलीजियस पर्सन है, ठीक है। आप इसको नाम के साथ रिलेट करो और अच्छा पर्सन है तभी इसने लेप्रेजी में जो है काफ़ी काम किया है, ठीक है। लेप्रेजी जो पेशेंट है या फिर जो लेप्रेजी को जो है उसमें बहुत इसने रोल प्ले किया है, तो आप इसको इस इससे रिलेट कर सकते हो धर्म से, ठीक है। फिर आते हैं नेक्स्ट पे, फिर आते हैं हम नेक्स्ट पे, नमस्ते ट्रंप। तो आपको पता ही है डोनाल्ड ट्रंप जो है यूएसए के प्रेसिडेंट है। तो नमस्ते ट्रंप एक रैली ऑर्गेनाइज की गई थी इस ईयर। तो आपने सुना होगा यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप आए थे प्राइम मिनिस्टर के साथ, उन्होंने रैली निकाली थी। कहाँ पे निकाली थी? अहमदाबाद में, गुजरात में। किस जगह पे? पर्टिकुलर जगह सरदार पटेल स्टेडियम, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है तो जो सरदार पटेल जो है, इसमें मैंने आपको ये सरदार वल्लभ भाई का मैंने स्टैचू भी बताया था आपको, काफ़ी हिस्टोरिक स्टैचू मतलब है वो इम्पोर्टेंट स्टैचू है। तो बेसिकली वो भी गुजरात के थे। फिर आता है नेक्स्ट वर्ल्ड रेडियो डे कब मनाया जाता है? थर्टीन फेब को। देखो ये कैसे याद रखना है आपको, आ, देखो ओके, तो ये कैसे याद रखना, देखो जो थर्टीन फेब है ये सर्दियों का महीना है, ठीक है। तो सर्दियों के महीने में पहले क्या होता था, रेडियो सुनते थे, ठीक है, पहले गाने सुनते थे, न्यूज़ सुनते थे सर्दियों में कंबल में बैठ के। तो फेब को आप इसके साथ रिलेट करो रेडियो के साथ, ठीक है, तो ये आपको याद रह गया। नेक्स्ट है national science day twenty eighth Feb. तो ये देखो जो ट्वेंटी जो फेब का जो मंथ होता है वो क्या होता है, लीप ईयर होता है, that means it's different from other months, ठीक है। uh, तो इसको आप रख लो माइंड में कि काफ़ी साइंटिफिक, इसमें साइंटिफिक लॉजिक लगता है, तो ये लीप ईयर है, ठीक है, साइंटिफिक मंथ आप इसको रख दो और इसको आप रख दो इसके साथ नेशनल साइंस डे के साथ, ठीक है। फिर आते हैं हम नेक्स्ट पे, Tamil Nadu declare Kaveri delta region as a protected special agriculture zone. जो कावेरी जो है काफ़ी न्यूज़ में भी रहा है, कावेरी रिवर, इस पर काफ़ी डिस्प्यूट चला था। तो कावेरी भी साउथ में है, तमिलनाडु भी साउथ में है। अब क्या है, जो कावेरी डेल्टा रीजन है इसको अब एक स्पेशल एग्रीकल्चर जो जोन है प्रोटेक्टेड, वहाँ पे अब एग्रीकल्चर वगैरह होगा, प्रोटेक्टेड स्पेशल जोन रखा गया है। किसने किया है? तमिलनाडु। ये भी साउथ में है और ये भी साउथ में है, तो ये आपको याद रखना है ऐसे। नेक्स्ट आते हैं मणिपुर। मणिपुर क्या है? ईस्टर्न स्टेट है। तो आप देखोगे वहाँ पे कि जो लैंग्वेज है, ठीक है, थोड़ा बहुत तो पता होगा आपको कि वहाँ की जो लैंग्वेज है इस तरह की होती है, अंगन, फुआ, हुनबा, ठीक है। तो अगर ऑप्शन होगा ऐसे तो आप आ, वैसे ईस्टर्न जो स्टेट्स हैं उसमें ऐसी जैसी होती हैं, फिर भी अगर इस आपको एक ईस्टर्न होगी बाकी होंगी नॉर्थ वेस्टर्न, तो आपको ये इससे भी आप रिलेट कर सकते हो। कभी कभी आंसर में, मतलब आंसर में ये जो है ना ऑप्शंस में ही छुपे होते हैं आंसर। अंगन फुआ हुनबा जो है प्रोग्राम है, मतलब ये जो मणिपुर की स्टेट है उन्होंने एक प्रोग्राम निकाला था कि इरिगेशन ऑफ जो इरिगेशन वाटर जो है वो जो है लाया जाए ताकि जो क्रॉप्स हैं, क्योंकि आपको पता ही है कि इंडिया में जो इरिगेशन का जो वाटर है कितना इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी काफ़ी परसेंटेज ऑफ जो एग्रीकल्चर के जो होता है वो इरिगेटेड वाटर से होता है। हो गया ये।
ओके, फिर है नेक्स्ट फेसबुक, सबको पता है वी थिंक डिजिटल प्रोग्राम इन्होंने लॉन्च किया। वी थिंक डिजिटल प्रोग्राम, देखो नाम है डिजिटल, that means Facebook ये वगैरह क्या है, ये डिजिटल प्लेटफॉर्म है। तो इन्होंने एक प्रोग्राम एक लॉन्च किया जिसका नाम है वी थिंक डिजिटल प्रोग्राम। तो इसका एम क्या था, डिजिटल लिटरेसी टू वुमेन, जो वुमेन जो सेक्ट है उनको डिजिटल, डिजिटल लिटरेसी प्रोवाइड करना, मतलब नेट के बारे में, बाकी जितना भी आजकल चल रहा है वो सब के बारे में, ठीक है। तो ये याद रखना। फिर है जयपुर, जो जयपुर है उसको यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज सर्टिफिकेट दिया है। सेंटर, आई थिंक ये सर्टिफिकेट है या सेंटर है, शायद सर्टिफिकेट है, वर्ल्ड हेरिटेज सर्टिफिकेट है ये। यूनेस्को ने जो है वर्ल्ड हेरिटेज सर्टिफिकेट दिया किसको, जयपुर को। क्योंकि अब देखोगे जयपुर जो है काफ़ी ब्यूटीफुल सिटी है, वहाँ की अगर आप देखोगे वहाँ का आर्किटेक्चर देखोगे आप, काफ़ी हिस्टोरिकल है वहाँ के मोनूमेंट्स, ठीक है। तो ये डिज़र्व करता है जयपुर। एंड uh, इसको क्या कहते हैं, पिंक सिटी भी कहा जाता है इसको, ठीक है। तो जयपुर वर्ल्ड हेरिटेज सर्टिफिकेट को दिया गया है। फिर नेक्स्ट केरला हाई कोर्ट ने क्या काम किया, केरला हाई कोर्ट ने क्या काम किया, जितने भी वहाँ पे कॉलेज में स्ट्राइक्स वगैरह होती, बैन वगैरह स्ट्राइक्स वगैरह होती कॉलेज में, पता ही आपको कि कॉलेज में कितने प्रोटेस्ट होते हैं ये वो, तो वहाँ पे बिल्कुल बैन कर दिया। तो ये आपको कैसे याद रखना कि केरला जो है सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट कहाँ पे है, केरला में है। तो ये चीज़ आप इसके साथ रिलेट कर सकते हो कॉलेज स्कूल के साथ। फिर है पाकिस्तान, जो पाकिस्तान में काफ़ी मैसिव लोकस्ट अटैक देखने को मिला, तो इंडिया में भी कुछ इस साल लोकस्ट अटैक हुआ था, कोरोना के साथ साथ ये भी एक बला आई थी। तो फिर क्या हुआ कि वहाँ पे पाकिस्तान में नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की गई इस वजह से हो गया ये। यूएस, हाँ, यूएस एस्ट्रोनॉट क्रिस्टिना कोच, ये यूएस की एस्ट्रोनॉट है क्रिस्टिना कोच, ये स्पेस स्टेशन, ठीक है, जो स्पेस स्टेशन है वहाँ पे काफ़ी एस्ट्रोनॉट जाते हैं, वहाँ पे बैठते हैं, काफ़ी काफ़ी दिनों तक बैठते हैं, काफ़ी काफ़ी एक एक दो दो साल तक रहते हैं। अम, दो साल तो नहीं, ये वैसे एक साल से कम है, थ्री ट्वेंटी एट डेज़। तो समझो एक घर है एस्ट्रोनॉट्स का, वहाँ पे घर समझो होता है। तो ये थ्री ट्वेंटी डेज़ वहाँ पे रह के आई, तो सबसे जो रिकॉर्ड है वो इन्होंने बनाया है वुमेन कैटेगरी का, कोई औरत जो रही है वहाँ पे वो, वो है क्रिस्टिना कोच। तो इससे पहले एक नाम था उनका, पैगी कुछ नाम था, उनका रिकॉर्ड तोड़ के अब इन्होंने इतने दिन वहाँ पे, वहाँ से थ्री ट्वेंटी डेज़ वहाँ पे रह के वापस आई है। तो काफ़ी बहुत बड़ी बात है ये। उसके बाद है हैदराबाद जो है मेट्रो रेल जो है अब कंट्री की second largest operational metro project में आई है, ठीक है। कंट्री की जो सेकंड लार्जेस्ट ऑपरेशन मेट्रो है वो कौन सी है? हैदराबाद। जो ऑपरेशन मतलब जो चल पड़ी है, जो चालू हो गई है, वो कौन है? हैदराबाद। कोलकाता जो है इंडियन नेवी मातला अभियान, तो ये जो कोलकाता में जो इंडियन नेवी है उन्होंने जो है कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज करने के लिए एक बनाया है ये मातला अभियान, तो ये आप याद रखना, मातला अभियान। तो बेसिकली किस, तो कोलकाता जो है वो क्या है, वो कोस्टल एरिया में आता है, और कोलकाता तो आप इंडियन नेवी के साथ रिलेट कर सकते हो, एंड मातला अभियान। तो इसको आप कैसे याद रखोगे? देखो कोलकाता में एक फेस्टिवल आता है, वहाँ पे दुर्गा माता की ज़्यादा पूजा की जाती है, माता, ओके, दुर्गा माता, तो माता के साथ आप रिलेट कर सकते हो, ठीक है, ओके, आप कोई भी ट्रिक कर सकते हो। अ, वज्र, वज्र जो है Indian coastal guard six offshore patrol vessel. देखो पेट्रोल मतलब क्या होता है कि जो, जो इंडिया कोस्टल जो है कोस्ट के ऑफशोर में जो पेट्रोलिंग होती है, मतलब जो इंडिया का जो कोस्ट है वहाँ के ऑफशोर, वहाँ के काफ़ी साइड से पेट्रोलिंग होती है, पेट्रोलिंग मतलब चेकिंग ये वगैरह, ठीक है। तो वज्र इन्होंने कौन सा है ये, ये सिक्स्थ है, ऑफशोर पेट्रोल वेसल है वज्र, आपको याद, नाम याद रखना है। फिर है next Mount Aconcagua, youngest girl Kamya Karthikeyan. तो साउथ अमेरिका की सबसे जो हाईएस्ट जो है पीक है उसका नाम है माउंट एकोनकागुआ। तो साउथ अमेरिका को आपको कैसे याद रखना है कि जो साउथ अमेरिका का आता है साउथ अमेरिका, तो इसका ए जो है इससे आप नाम याद रख देना। तो यहाँ पे एक यंगेस्ट जो गर्ल जो चढ़ी है इंडिया, इंडिया की है वो, मुंबई की है वो, उनका नाम है कामया कार्तिकेयन, ठीक है, कामया कार्तिकेयन। ये सेवन्थ क्लास में पढ़ती है, काफ़ी छोटी है ये, और ये माउंट एकोनकागुआ को ये जो है क्लाइंब किया है। तो आपको कैसे ये ट्रिक याद रखनी है, देखो इसका नाम है कामया, that means काम, यहाँ से इसका नाम आ रहा है काम, तो इसने बड़ा ही खतरनाक काम किया है, ठीक है, इतनी छोटी और कितना क्या ज़बरदस्त काम किया है इसने, तो कामया कार्तिकेयन, ठीक है। तो I think ये ट्रिक जो है यूज़फुल रहेगी। फिर है नेक्स्ट डैनियल अरप मोई। जो डैनियल अरप मोई थे वो कीनिया के प्रेसिडेंट थे और सबसे जिसने लॉन्गेस्ट टर्म पे जो प्रेसिडेंट रहे हैं वो डैनियल अरप मोई है। तो आप देख लो 1978 से लेकर 2002 तक ये रहे हैं, ठीक है, काफ़ी लंबे समय तक रहे हैं, तभी तो इनका नाम आया है। कीनिया के हैं ये, तो इनकी रिसेंटली असल में डेथ हुई, तभी ये आया आपको इसमें, इनकी रिसेंटली डेथ हुई है। तो देखो आप नाम कैसे आता है, डैनियल अरप मोई, ये जिसका मोई है ना, ये जो कीनिया में जो नाम होते हैं ना, कीनिया, अफ्रीका, ठीक है, जेर वगैरह, यहाँ पे ऐसे नाम होते हैं मोई, हाँ।
तो इसके साथ आप नाम याद रख देना। फिर है नेक्स्ट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो सिलेक्ट किए गए हैं वो है बिमल जुल्का। कौन है? बिमल जुल्का। तो या आपको नाम ऐसे नाम याद रखना है जुल्का। तो ओके, ये आप खुद ही ट्रिक्स में निकाल देना बिमल जुल्का, इसमें कोई भी ट्रिक नहीं आई मुझे। फिर है C M D chief and managing director of Coal India Limited किसको रखा गया? प्रमोद अग्रवाल को। तो इसकी भी मुझे ट्रिक नहीं आई, लेकिन जितने भी बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं ना, जैसे देखो ये कोल का है, जितने बड़े बड़े बिजनेसमैन उनके काफ़ी ये नाम होते हैं, अग्रवाल होते हैं, ठीक है, मल्होत्रा, ऐसे ऐसे नाम होते हैं। तो ऑप्शन में अगर आपको अग्रवाल दिखे तो आप रख देना कि ये कोल इंडिया लिमिटेड के सीएमडी है, तो काफ़ी बड़ी पर्सनैलिटी है बिजनेस में। हम्म? ओके, फिर है next CEO of International Business Machine जिसका शॉर्ट फॉर्म है आईबीएम, वो किसको रखा गया? अरविंद कृष्णा को। अरविंद कृष्णा को। तो आप जो है अरविंद केजरीवाल जो है, अरविंद के से स्टार्ट, तो अरविंद केजरीवाल का नाम इसमें याद रख देना, ठीक है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, क्योंकि अब अरविंद केजरीवाल जो है वो काफ़ी इंटरनेशनल फिगर बन चुके हैं, तो वो नाम आप याद रखना, इसके साथ आप रिलेट कर देना अरविंद कृष्णा। ओके, फिर है नेक्स्ट इंडियन ओरिजिन पॉलिटिशियन जो है, मतलब इंडिया में पैदा हुए, बाद में फिर यूके में वो सेटल हो गए, वहाँ का सिटीजनशिप लिया उन्होंने। यूके न्यू फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? ऋषि सुनक। यूके के न्यू फाइनेंस मिनिस्टर है, तो काफ़ी अच्छी बात है ये। तो इनका नाम आपने कैसे याद रखना, देखो ऋषि सुनक, इसका आपको यहाँ से ये नाम ना सुना, एस यू एन ए। देखो अब ये इंडिया में थे, फिर बाद में कहाँ चले गए? यूके में, तो इसका मतलब यहाँ पे तो किसी ने सुना नहीं होगा इनका नाम, ठीक है, सुना नहीं होगा नाम, सुना है आपको ये याद रखना है इसके साथ, ठीक है। तो ऋषि सुनक। ओके, अब बस दो तीन है। ओके, आपको पता ही है कि सुषमा स्वराज की जो है रिसेंटली डेथ हुई थी, तो ये जो प्रवासी भारतीय केंद्र है, प्रवासी भारतीय केंद्र जो है, इनका नाम चेंज करके अब रखा गया है सुषमा स्वराज प्रवासी भारतीय केंद्र, सिर्फ सुषमा स्वराज लगा दिया। तो ये चीज़ आपको कैसे याद रखनी है, देखो इसमें वर्ड है भारतीय, भारतीय, तो सुषमा स्वराज किस पार्टी की थी? भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय आपको याद रखना है, तो आपको इससे रिलेट करना है। हो गई। नेक्स्ट है एन I F M, इसकी फुल फॉर्म क्या है?
इसकी फुल फॉर्म है national institute of financial management. तो जो अरुण जेटली, इनकी भी डेथ हुई रिसेंटली, उनके नाम पे रखा गया Arun Jaitley N I M F, N I F M हो गया ये। अब बस तीन बचे। FIFA under seventeen women world cup 2020 किसने होस्ट किया? इंडिया में। देखो यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, एक तो अंडर सेवनटीन याद रखना है, दूसरा वुमेन वुमेन याद रखना है, तीसरा रखना है वर्ल्ड कप 2020 याद रखना है। ये कहाँ पे हुआ है? इंडिया में। तो काफ़ी ईजी है याद रखना, इंडिया में हुआ है। ओके, फिर है next Laureus world sports 2020 best sporting moment किसको दिया गया? सचिन तेंदुलकर। देखो ये क्या अवार्ड है, ये लॉरियस, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग अवार्ड है। देखो क्या होता है कि किसी भी पर्सनैलिटी को ये अवार्ड कब मिलता है कि जितना भी उनका जो एक कैरियर होता है, मतलब जो उनका कैरियर, जैसे सचिन तेंदुलकर का क्या कैरियर था, क्रिकेट, तो क्रिकेट में जो बेस्ट इनका मोमेंट था, मतलब आप समझ लो कोई एक मोमेंट जो कैप्चर की गई हो, जिसकी पिक पिक्चर ली गई हो, सबसे बेस्ट किसका रहा? सचिन तेंदुलकर। देखो इन, इनकी एक पिक थी, उस पिक में सचिन तेंदुलकर को दिखाया गया कि जब उन्होंने जीता था, कुछ मैच जीता था या क्या जीता था, वर्ल्ड कप शायद, तो उस उन, सचिन तेंदुलकर को कंधे पे बिठाया था सबने, सबने कंधे पे बिठाया था। तो वो जो है वो बेस्ट इनका, इनके लाइफ का जो इनका जो कैरियर का सबसे बेस्ट स्पॉटिंग मोमेंट था, तो उस बेस पे इनको ये अवार्ड दिया गया। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग अवार्ड है ये। ओके, तो हमने जो फैब के जो CURRENT AFFAIRS थे वो कवर किए। तो इसमें कुछ दो चार और CURRENT AFFAIRS हैं, वो मैं आपको अभी बताती हूँ। ओके, इसमें कुछ दो चार ऑब्जेक्टिव मैं अभी करवाऊँगी। तो जो मारिया शारापोवा है, मारिया शारापोवा, उन्होंने रिसेंटली जो है रिटायरमेंट अनाउंस की। तो जो शारा, मा, मारिया शारापोवा है, उन्होंने पाँच ग्रैंड स्लैम टाइटल जो है वो जीते हैं। तो at the age of seventeen जो है उन्होंने सबसे मतलब यंगेस्ट है, उन्होंने पहला ग्रैंड स्लैम जीता था, टू थाउजेंड फोर में उन्होंने जीता था, ठीक है। तो मारिया शारापोवा। ओके, नेक्स्ट है एना कोरा काकी, ऐसा नाम है। तो बेसिकली क्या है, ये ग्रीक शूटर है ये, ठीक है, ये ग्रीक शूटर है। तो देखो क्या इनका है, तो जब भी ओलंपिक स्टार्ट होता है तो एक आदमी जो है वो चलता है और वो जो टॉर्च होती है, वो मशाल होती है, वो लॉन्च करके चलता है, ठीक है। तो हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी फीमेल ने, किसी वुमेन ने जो है वो लॉन्च किया, ठीक है, वो पहले वो मशाल जलाई और मतलब वो दौड़ते हैं फिर वो ऐसे। तो उन ये कौन थे, ये कौन है, अन्ना कोरा काकी, और ये ग्रीक शूटर भी रही हैं। तो अब देख लो, तो अब देखो ये जो 2020 जो एशियन रेसलिंग जो चैंपियनशिप हुई थी जो इंडिया में हुई थी न्यू दिल्ली में, तो उसमें इंडिया जो है उसका रैंक आता है थर्ड, जापान का आता है फर्स्ट एंड ईरान का आता है थर्ड, ठीक है। सो, आज के इस लेक्चर में इतना ही। तो जो नेक्स्ट लेक्चर हम लेके आएंगे वो होगा मार्च 2020 के CURRENT AFFAIRS, जिसमें जम्मू एंड कश्मीर के CURRENT AFFAIRS भी होंगे और बाकी भी। So thank you.